नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
सात फरवरी को डोभी दुर्गापुर गैस पाइपलाइन समेत तीन परियोजनाओं को राष्ट्र को समर्पित करेंगे मोदी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सात फरवरी को पश्चिम बंगाल में हल्दिया का दौरा करेंगे। बता दें, इस दौरान वह तेल एवं गैस क्षेत्र में कई ढांचागत परियोजनाओं को राष्ट्र को समर्पित करेंगे। यह जानकारी केंद्रीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने रविवार को दी है। बता दें, इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन ने एक बयान में कहा कि इन परियोजनाओं में तीन सौ सैंतालीस किलोमीटर लंबी डोभी दुर्गापुर प्राकृतिक गैस पाइपलाइन भी शामिल है, जिसे गेल ने चौबीस सौ तैंतीस करोड़ रुपए की लागत से बनाया है। झारखंड के कई जिले शीतलहर की चपेट में होगी। इसके साथ ही न्यूनतम तापमान में भी गिरावट आएगी। बता दें, रांची के मौसम विज्ञान केंद्र के वैज्ञानिकों ने शीतलहर की चेतावनी जारी की है। आगामी 2 फरवरी 2021 तक झारखंड के कई जिलों में शीतलहर चलेगी। इसको ध्यान में रखते हुए लोगों को सावधानी बरतने की अपील की गई है। रांची के मौसम केंद्र के मुताबिक एक फरवरी को रांची, पलामू, गढ़वा, चतरा, कोडरमा, लातेहार, लोहरदगा, रामगढ़, गुमला, बोकारो, हजारीबाग, गिरिडीह, पश्चिमी सिंहभूम, पूर्वी सिंहभूम, चाईबासा तथा सिमडेगा जिले में कहीं कहीं पर शीतलहर चलने की संभावना है। खुलेंगे कक्षा छः से नौवीं तक के प्राइवेट स्कूल। झारखंड में दसवीं और बारहवीं की कक्षाएं शुरू होने के बाद अब जूनियर क्लास शुरू करने की तैयारी चल रही है। बता दें, कक्षाएं इसी सत्र से शुरू किया जाएगा। इन स्कूलों में कक्षा छः से लेकर बारहवीं तक के स्कूल शामिल होंगे। बता दें, कोरोना वायरस के संक्रमण को लेकर अब खतरा काफ़ी कम हुआ है। इसके बाद कम से कम छठी कक्षा के छात्र स्कूल आ सकेंगे। वहीं शिक्षा विभाग इस मामले में छठी से बारहवीं कक्षा शुरू करने को लेकर शिक्षकों से राय ले रहा है। झारखंड में जल्द लागू होंगे चार लेबर कोड। जल्द ही झारखंड में भी श्रमिकों के कल्याण और सरकार द्वारा समय समय पर दिए जाने वाले निर्देशों को अमल में लाने के लिए चार लेबर कोड लागू किए जाएंगे। बता दें, नए कानून के लागू होने के बाद राज्य में असंगठित क्षेत्रों के श्रमिकों को भी ईएसआईसी की भी सुविधा मिलने लगेगी। नए कानून में श्रमिक हित में कई अन्य सुविधाओं का भी प्रावधान है। बता दें, मुख्यमंत्री hemant Soren के निर्देश पर श्रम विभाग ने नए कानून का ड्राफ्ट तैयार किया है। गौरतलब है कि देश में अब तक झारखंड सहित आठ राज्यों ने इस कानून को लागू करने पर सहमति जताई है। सरना कोड। केंद्रीय सरना समिति, अखिल भारतीय आदिवासी विकास परिषद और आदिवासी सेंगेल अभियान ने केंद्र सरकार से सरना कोड लागू करने की मांग की है। इसे लेकर रविवार इकतीस जनवरी को रेल रोड चक्का जाम करने पर सड़क पर उतरे। इस दौरान बड़ी संख्या में पुलिसकर्मी तैनात थे। बता दें, इसके पूर्व संध्या पर अल्बर्ट एक्का चौक पर मशाल जुलूस निकाला गया था।
विधायकों के बिगड़े बोल पर भड़के अफसरों ने चेताया। झारखंड प्रशासनिक सेवा संघ की आपात बैठक में रविवार को निर्णय लिया गया कि विधायकों अथवा जनप्रतिनिधियों के स्तर से अपमानजनक बातें हुई तो अधिकारी ऐसे कार्यक्रमों का बहिष्कार करेंगे। अधिकारी खास तौर पर दुमका विधायक बसंत सोरेन और मांडर के विधायक बंधु तिर्की के बयान से आहत हैं। बता दें, संघ ने स्पष्ट तौर पर कहा है कि आगे ऐसा किया गया तो राज्य के सभी अफसर ऐसे कार्यक्रमों का बहिष्कार करेंगे। पाँच फरवरी से चलेंगी दो ट्रेनें। रेलवे ने रेलवे स्टेशन पर यात्रियों की भीड़ कम करने के लिए रांची नई दिल्ली गरीब रथ एक्सप्रेस ट्रेन चलाने का फैसला लिया है। बता दें, रांची नई दिल्ली गरीब रथ एक्सप्रेस ट्रेन पाँच फरवरी से सप्ताह में तीन दिन चलाई जाएगी। यह ट्रेन रांची से सोमवार, मंगलवार और शुक्रवार को रवाना होगी, जबकि ट्रेन नंबर जीरो अट्ठाईस इकतालीस नई दिल्ली रांची गरीब रथ एक्सप्रेस सात फरवरी से सप्ताह में तीन दिन मंगलवार, गुरुवार और रविवार को नई दिल्ली से रांची के लिए रवाना होगी। जल्द खुलेंगे झारखंड के सिनेमा हॉल। बड़े पर्दे पर मनोरंजन का आनंद लेने के लिए सोच रहे लोगों के लिए अच्छी खबर है। बता दें, कोरोना वायरस संक्रमण के कारण बंद हुए सिनेमा हॉल अब बहुत जल्द ही खुलने वाले हैं। केंद्र सरकार ने इस संबंध में गाइडलाइन जारी कर दिया है। अब फैसला राज्य सरकार पर है। बताया जा रहा है कि झारखंड की हेमंत सरकार भी इस संबंध में जल्द ही ठोस निर्णय लेने वाली है। पाँच फरवरी को मुख्य सचिव की अध्यक्षता में उच्च स्तरीय समिति की बैठक होने वाली है। इस बैठक में सिनेमा हॉल खोलने जाने पर झारखंड सरकार निर्णय ले सकती है। झारखंड में इकतालीस नए संक्रमित की पुष्टि हुई है, जो रांची से इक्कीस, बोकारो से तीन, धनबाद से छः, पूर्वी सिंहभूम आठ, गुमला एक, हजारीबाग एक, खूंटी एक मरीज मिले हैं। झारखंड में कुल मौत की संख्या एक हज़ार बहत्तर है, वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या पाँच सौ तिरपन है। दसवीं बारहवीं परीक्षा में कड़ी सुरक्षा, सीसीटीवी से निगरानी, मोबाइल पर सीधा प्रसारण। झारखंड एकेडमिक काउंसिल जैक की दसवीं और बारहवीं की परीक्षा कदाचार मुक्त हो, इसके लिए परीक्षा की निगरानी मोबाइल से भी की जा सकेगी। बता दें, परीक्षा केंद्रों पर आयोजित परीक्षा की मॉनिटरिंग पदाधिकारी मोबाइल के माध्यम से कर सकेंगे। परीक्षा केंद्रों में लगे सीसीटीवी कैमरे से इसका सीधा प्रसारण पदाधिकारियों के मोबाइल पर किया जा सकेगा। बोर्ड की परीक्षा के दौरान सभी केंद्रों पर समान मॉनिटरिंग करना संभव नहीं होता है। ऐसे में इस व्यवस्था के तहत पदाधिकारियों को काफ़ी सहूलियत होगी। पोस्ट मैट्रिक छात्रवृत्ति आवेदन तिथि बढ़ाने की मांग। ऑल इंडिया स्टूडेंट एसोसिएशन की ओर से पोस्ट मैट्रिक छात्रवृत्ति आवेदन तिथि बढ़ाने की मांग को लेकर छात्र संगठन के लोगों ने एल्बर्ट एक्का चौक पर एक दिवसीय धरना प्रदर्शन किया। इस दौरान छात्रों ने छात्रवृत्ति की मांग को लेकर नारे भी लगाए। मौके पर आइसा राज्य सचिव त्रिलोकीनाथ ने कहा कि पोस्ट मैट्रिक छात्रवृत्ति आवेदन की तिथि 25 जनवरी को खत्म कर दी गई है। पिछले साल तीन लाख पचहत्तर हजार छात्रों ने आवेदन किया था। इस वर्ष मात्र तीन लाख उनचालीस हजार छात्रों ने आवेदन कर पाए। पिछले साल की तुलना में हजारों छात्र आवेदन नहीं कर पाए।
सौ कछुआ कोडरमा स्टेशन से बरामद। कोडरमा आरपीएफ ने रविवार को तड़के पाँच बजे कोडरमा स्टेशन के प्लेटफॉर्म संख्या तीन से दो बोरा व दो झोला में करीब सौ कछुआ बरामद किया है। माना जा रहा है यह कछुआ तस्करी के लिए कोलकाता ले जाने की तैयारी थी। आरपीएफ प्रभारी निरीक्षक जवाहरलाल व एसके राम ने गश्ती के दौरान लवारिस हालात में बोरों को देखकर इसकी तलाशी ली। इसमें कछुआ पाया। हालाँकि मामले में किसी की गिरफ्तारी नहीं हो सकी है। सर्वे रिपोर्ट का दावा, स्मार्ट हो गई झारखंड पुलिस, देश में आठवां स्थान। झारखंड में दुष्कर्म की घटनाओं को लेकर भले ही विधि व्यवस्था पर सवाल उठ रहे हो, लेकिन सर्वे रिपोर्ट का दावा है कि झारखंड पुलिस की स्थिति में सुधार है और विधि व्यवस्था पहले की तुलना में दुरुस्त हुई है। पुलिसिंग से लेकर न्यायिक मदद दिलाने तक में झारखंड का रैंक आठवां पायदान ऊपर चढ़ गया है। बता दें, टाटा ट्रस्ट नामक संस्था की इंडिया जस्टिस रिपोर्ट 2020 के अनुसार पिछले एक साल में राज्य की छवि सुधरी है। बता दें, ऑल ओवर रैंकिंग में पहला स्थान महाराष्ट्र, तमिलनाडु दूसरा स्थान, तेलंगाना तीसरा स्थान, वहीं झारखंड आठवां स्थान पर है। सिमडेगा में महिला कॉलेज का राज्यपाल ने किया उद्घाटन। राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू ने रविवार को सिमडेगा जिले के बानो प्रखंड में नवनिर्मित मॉडल डिग्री कॉलेज एवं सिमडेगा में बने महिला कॉलेज का उद्घाटन किया। इस मौके पर राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू ने कहा कि झारखंड दूसरे राज्यों से अलग है। यहाँ महिलाओं की संख्या पुरुषों की अपेक्षा अधिक है। जहाँ महिलाएँ शिक्षित होती है, वहाँ का समाज, राज्य व देश सभी प्रगतिशील होते हैं। झारखंड के स्कूली बच्चे को एक दिन में मिलेंगे 40 अंडे। झारखंड के प्रारंभिक स्कूलों के बच्चे छः महीने के 40 अंडे का कोटा एक दिन में ही खाएँगे। बता दें, बच्चों को अगस्त 2020 से जनवरी 2021 तक के अंडे की राशि नहीं दी जा सकी है। लिहाजा अब झारखंड मध्याह्न भोजन प्राधिकरण इन छः महीने के अंडे के लिए राशि उपलब्ध कराने की तैयारी कर रहा है। इस राशि से स्कूल प्रबंधन बच्चों को एक साथ छः महीने का अंडा या फल खरीद कर उपलब्ध कराएँगे। हर बच्चे को करीब 40-40 अंडे मिलेंगे। बिहारी व मारवाड़ी समुदाय के प्रति दिया गया झारखंड के मंत्री रामेश्वर उरांव का बयान बेहद दुर्भाग्यपूर्ण है। यह बयान न सिर्फ दुर्भाग्यपूर्ण है, बल्कि मंत्री की मानसिकता को दर्शाने वाला है। यूपीएससी क्वालिफाई कर आईपीएस की नौकरी करने वाले और अब राजनीति में सक्रिय रहने वाले व्यक्ति का ऐसा बयान न सिर्फ उनका व्यक्तिगत बयान है, बल्कि यह पूरी कांग्रेस पार्टी की मानसिकता है। उक्त बातें रांची के सांसद संजय सेठ ने रविवार को कही। सेठ ने कहा कि सिर्फ तोड़ने की राजनीति करने वाले कांग्रेस और कांग्रेस पार्टी को यह जवाब देना चाहिए कि रामेश्वर उरांव ने किस परिस्थिति में ऐसा बयान दिया।
केंद्र सरकार की तीन नए कृषि कानून के विरोध में रविवार को कांग्रेस ने ट्रैक्टर रैली का आयोजन किया। बता दें, पूर्व निर्धारित कार्यक्रम के तहत गोड्डा के कारगिल चौक से देवघर के लिए ट्रैक्टर रैली का आयोजन हुआ। कार्यक्रम की शुरुआत राज्य के कृषि मंत्री बादल पत्रलेख के साथ जामताड़ा विधायक सह अल्पसंख्यक आयोग के चेयरमैन डॉक्टर इरफान अंसारी और पोड़ैयाहाट विधायक प्रदीप यादव ने संयुक्त रूप से सिद्धू कान्हू की प्रतिमा पर माल्यार्पण से शुरू हुआ। पीएलएफआई के तीन उग्रवादी गिरफ्तार। पश्चिमी सिंहभूम जिले के प्रतिबंधित उग्रवादी संगठन People's Liberation Front of India के तीन उग्रवादियों को पुलिस ने गिरफ्तार किया है। बता दें, गिरफ्तार उग्रवादियों में शंकर मुंडा, बिरसा मुंडा उर्फ वीर मुंडा और रमेश सामर शामिल हैं। चौदहवें वित्तकर्मी मुख्यमंत्री से चार फरवरी को किसी भी हाल में मिलेंगे। चौदहवें वित्तकर्मी संघ के द्वारा लगातार छियालीसवें दिन भी धरना जारी रहा एवं नारेबाजी करते हुए जोरदार प्रदर्शन किया गया। बता दें, रविवार के दिन कर्मी संघ के द्वारा बैठकर रणनीति तय की गई कि किस तरह मुख्यमंत्री से चार तारीख को किसी भी हाल में हम सभी मुख्यमंत्री से मिलकर अपनी मांगों को रखेंगे, उसका निष्कर्ष निकालने के लिए मुख्यमंत्री से निवेदन करेंगे। साथ ही कर्मी संघ के द्वारा दिन सोमवार को एक पत्र के माध्यम से अनुमंडल पदाधिकारी को सूचना दे दी जाएगी कि अगर कोई भी सक्षम पदाधिकारी हम सभी चौदहवें वित्त कर्मी के प्रतिनिधिमंडल को एक निश्चित समय मुख्यमंत्री से मिलने का नहीं मिला तो उग्र प्रदर्शन करेंगे। स्वास्थ्य मंत्री ने पोलियो ड्रॉप पिलाकर अभियान की शुरुआत की। पल्स पोलियो अभियान की शुरुआत जमशेदपुर में आयोजित कार्यक्रम में एक साल की बच्चे को दो बूंद जिंदगी की पिलाकर की। उन्होंने कहा कि पिछले दस सालों से झारखंड में कोई भी पोलियो का केस नहीं मिला है, जो हमारे लिए गर्व की बात है। इसके लिए स्वास्थ्य विभाग के सभी कर्मचारी बधाई के पात्र हैं। उन्होंने बताया कि कोरोना के वैश्विक संकट में भी हमारे स्वास्थ्य विभाग के कर्मचारी एएनएम, जीएनएम बहनें पूरी मुस्तैदी और ईमानदारी के साथ इस अभियान को सफल बनाने में लगे हैं।